नमस्कार दोस्तों, Health Healing and Homeopathy के मेरे क्लिनिकल केसेस के सीरीज पे आज फिर फिर एक नया केस आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ। ये है allergic cough, chronic allergic cough. ये जो पेशेंट है मिस्टर एस मजुमदार, ये एक बहुत ही बड़े नामचीन एलोपैथिक हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल जिसको नर्सिंग होम हॉस्पिटल बोला जाता है, मेरे क्लिनिक के पास में ही है, वहाँ के कैशियर है। तो ये बहुत सारे एलोपैथी डॉक्टर्स को अपने हॉस्पिटल में ही दिखा चुके हैं। ये बाहर जाके चेन्नई में अपोलो वेलोर में भी अपना एलर्जी का इलाज करा चुके हैं। इनका एलर्जिक जो काफ है ये कोई नहीं आज तक ठीक कर सका। बहुत जगह से घूम के हताश होके किसी ने इनको बोला है कि इस Homeopathy डॉक्टर के पास जाओ, अच्छा treatment होता है, देखो जाके एक बार। तो इस this type of cases are the opportunity to hold, to put our flag of success, ये दुनिया को दिखाने के लिए कि हम लोगों का जो पैथी है ये भी कम नहीं है, हम लोग भी ऐसा कुछ कर सकते हैं जो एलोपैथी या मॉडर्न मेडिकल साइंस नहीं कर सकता। भले ही ऐसा भी बहुत कुछ है, जैसे इमरजेंसी केसेस है, एक्सीडेंट केसेस है, प्योरली सर्जिकल केसेस है, तो हम लोग सब कुछ नहीं कर सकते। बहुत सारे केसेस में हम लोगों को भी पेशेंट एलोपैथी में रेफर करना चाहिए, करना पड़ता है, मैं करता भी हूँ। <coughs> लेकिन इस इस टाइप के केसेस में देखिए, यहाँ पे आपको प्रिस्क्रिप्शन दिख जाएगा। प्रिस्क्रिप्शन में आपको लिखा गया है chronic allergic cough and IBS. तो पेशेंट को मैंने Chronic Allergic Cough का ही पकड़ के उसका treatment मैंने स्टार्ट किया। और देखिए, chronic allergic cough aggravated from talking, बात करने पर उसका कफ ज़्यादा होता है, तीन चार महीने से ज़्यादा हो रहा है, लेकिन तीन चार साल से आफ्टर कोविड इनका प्रॉब्लम स्टार्ट हो चुका है। हेस्टी स्पीच, बहुत जल्दी बात करते हैं, इम्पेशेंस, धैर्य नहीं है, पेशेंस नहीं है उनमें। उनका ऐसा बात और रवैया है कि बहुत जल्दी मुझको सब काम खत्म करना है। <clears throat> इनको 2020 में कोविड हुआ है एंड ऑल वैक्सीनेशन डन का हिस्ट्री है, और फैमिली हिस्ट्री इनका लिया है मैंने ischaemic heart disease and piles. तो राइट साइड में देखिएगा, पानी का प्यास इनका ज़्यादा है, पसीना इनका बहुत ज़्यादा है फेस पे, ठंडा लगने का प्रवणता जो कैचिंग कोल्ड वेरी इजीली है, सीसीबी बहुत ट्रिपल पॉजिटिव है, हॉट पेशेंट है हीट कोल्ड रिलेशन में, डिजायर एवरीथिंग है, सब कुछ खाने में इनको बहुत ही दिलचस्पी लगता है।
इनको पसंद है कच्चा प्याज, बहुत पसंद है, raw onion. Fear of disease इनमें इस इन बना रहता है इनमें। तो ये जो पूरा सिम्टोमेटोलॉजी है, अगर आप Homeopathy डॉक्टर है, Homeopathy स्टूडेंट है, प्रैक्टिशनर्स है, तो क्या मेडिसिन आपके दिमाग में, जहन में आ रहा है? हॉट पेशेंट, थ्रस्ट अच्छा, बहुत सारे चीज़ खाने का इच्छा होता है। मेरे दिमाग में जो सबसे ज़्यादा हॉट पेशेंट, पानी का प्यास ज़्यादा, ये जो दो पॉइंट का अगर हम लोग पकड़ के चले तो फर्स्ट हम लोगों का मेडिसिन मेरे दिमाग में आता है सल्फर आता है, मेडोरिनम आता है, नेट्राम्यूर आता है, आयोडम आता है, ये सब मेडिसिन आता है। तो इस पेशेंट में कहीं पे भी मैंने ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं पाया कि दूसरा कोई मेडोरिनम या सल्फर में सॉरी नेट्राम्यूर में जाने का जरूरत पड़े, जरूरत है। Let's start the case sorry with sulphur. तो मैंने पेशेंट को सल्फर प्रिस्क्रिप्शन किया, सल्फर जीरो बाई वन, फिर सल्फर जीरो बाई टू, ऐसे करके मैंने पेशेंट को अभी तक बहुत सारा कंप्लीट कर चुका हूं मैं treatment. फिर उनको आप देखिएगा कि यहां पे मैंने लिखा है काफ एम्यूलरेशन, खांसी कम हो चुका है। तो ये जो प्रॉब्लम है इसको हम लोग पूरा क्योर अभी तक पेशेंट का हो चुका है। भले ये बहुत ही पुराना मेरा प्रिस्क्रिप्शन है थर्टी टेन ट्वेंटी थ्री का, और पेशेंट का इंप्रूवमेंट अभी पेशेंट बिल्कुल नॉर्मल है, हर दिन मेरे सामने से ही गुजरते हैं, सड़क पे अक्सर देखा हो जाता है और वो thank you बोलते हैं बीच बीच में कि आपके कारण मेरा खांसी पूरा कम हो गया। अगर आप लोगों को दूसरा कोई भी मेडिसिन इस केस में आपका सजेशन हो तो आप दे सकते हैं, क्योंकि नेट्राम्यूर मैं कब देता हूँ, साइकोटिक बेस, बेस चाहिए। इसमें कोई भी ऐसा पहलू नहीं है कि हम लोग साइकोसिस को पकड़ के चले, पेशेंट में वार्ड्स भी नहीं है, पेशेंट का डीप सीटेड फैमिली हिस्ट्री में साइकोटिक का उतना प्रीडोमिनेंसी नहीं है, पेशेंट में नेट्राम्यूर का दूसरा कोई लक्षण नहीं है, डिजायर एवर्शन नहीं है, सल्फर का ही इनका डिजायर एवरीथिंग सल्फर में ही आता है, और मेडोरिनम का तो और भी ज़्यादा deep seated psychotic and symptoms चाहिए। तो ये सब जो है हम लोग पेशेंट को बहुत अच्छे तरह से टैकल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे तरह से पेशेंट को हम लोग ट्रीट कर सकते हैं। तो अगर कुछ सुझाव है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं भी सीखना चाहता हूं, आप लोग भी सीखिए और दुनिया को बताइए कि Homeopathy में ऐसा बहुत सारा चीज़ हम लोग ठीक कर सकते हैं जो मॉडर्न मेडिकल साइंस नहीं कर सकता।